हाई दोस्तों आप स्रीक एक बाइफिट स्वागत है राम की नगरी एवद्या से चित्रकूट के बीच जल्द शुरू होगा 112 किलोमेटर के राम वन गमन पत्थ का निर्माण पत्थ बहुत ही बड़ा है लेकिन अभी जो फिलहाल काम श्रू होने वाला है वह जो उत्तर प्रदेश में जो राम का वन गमन था उसी पर होने वाला है उसका एक्षेंशन है वह आगे सफर होगा तो यह इसकी जो शुरुवात है वह है अयोध्या से शुरू होकर के चित्रकूट के राजा पूर तक रहेगा तो जो अयोध्या से प्रताब गढ़ के मोहन गंज तक करीब 100 किलोमेटर शड़क पहले से बनी हुई है उसके आगे मोहन गंज से अवतार पूर होते हुए शड़क बनाई जाएगी रास्त्रे में श्रंगवेर पूर में गंगा पर बिज बनाया जाएगा और सब कुछ ठीक रहा तो चित्रकूट से उध्या के बीच रामवन ग परताब गड़के मोहन कंझ से अवतार पूर तक टू लैंस अड़क जो की 35 कि बनाई जाएगी जो दूसरा चिया कोव्ट के मूरत गंज तक 30 किलोमीटर 4 लैंस अड़क बनाई जाएगी इसमें कानपूर वरांशी बाइपास पर फ्लायोवर और श्रंगवेर पूर में गं के निकट घीटि रोड पर फ्ट जड़क मूरत अगया जाएगा सणक मूरत अगेच बजार बाईपास कर रोही और वज़ से मिलेगी जो बाईपास के पास और वज फॉकल कीज़ुआ Chapel स उसका जाएगा जो ईक मनेगा का तो हमारा राम 1 गलमन होगा इस में 35 Ou han upon तक होगा उसके बाद 30 कुट b मूरत गंज तक होगा और 47 किलोमीटर फॉल नेन होगा जो मूरत गंज से राजापूर तक होगा चित्रकूर्ट में एक राजापूर स्थान हे वहां तक होगा राम वन गमन मार्ग के निर्मार्ट से परेटक को बढ़ावा मिलेगा एक पौराडिक मानिता यह भी है कि भगवान राम वन गमन के समय कौसामभी के चरवा गाओं में भी रुके थे मूरत गंज से एक लिंक मार्ग चरवा से भी जोड़ेगा तो इस प्रकार से स्री राम भगवान के यात्रा को एक टूरिस्ट स्पॉर्ट बनाने के लिए उत्तर प्रदेश की सरकार यह पूरा वन गमन का निर्मार्ण करेंगे और इसके आगे 36 गर्ड महारास्ट बाकी भी जगा जहां राम भगवान ने अपनी पद्यातरा की थी वहां भी इसका निर्मार्ण किया जाएगा तो साथियों आज के लिए बस इतना ही हम आपको राम वन गमन पत का जो अगली सिरीज है उसमें बताएंगे कि अब यूपी के चित्रकूट का जो राजापूर जगा है महां से आगे का रास्ता भगवान ने क्या लिया था तो आगे की वीडियो को सबसे पले आने के लिए चनल को स्पाइब जूरू करें धन्यवाद